गेहूँ की फसल में इस समय मुख्य रूप से जो एफिड है उसके आने की संभावना रहती है, इसको चेपा कहते हैं। साथ ही दीमक आने की भी संभावना रहती है और जो तीसरा खतरा है वो चूहों का खतरा है। तो इन तीनों पे अब विस्तार से चर्चा करते हैं। एफिड जैसे कि चेपा कीट इसको कहा जाता है, ये हल्के हरे या पीले रंग के छोटे-छोटे कीट होते हैं और ये चेपा करता क्या है कि ये हमारे जो पत्ते हैं गेहूं के उन पे बैठ जाता है और अगर आपके बालियां निकल आई हैं तो उन पर भी बैठ जाता है और बैठकर जो फसल है उसका रस चूसते रहते हैं। इस रस चूसने से आखिर में पौधे हमारे कमज़ोर हो जाते हैं। अगर ये नियंत्रण इनका नहीं किया गया तो पौधे हमारे बहुत कमज़ोर हो जाते हैं और पत्तियां पीले रंग की भी हो सकती हैं और सूख सकते हैं और फसल में कई बार भारी नुकसान हो सकता है। आपको चाहिए कि एफिड की लगातार निगरानी रखें और अपने खेत में देखते रहें कि कहीं चेपा तो नहीं लगा है। अगर ये लगा है तो इसके नियंत्रण के लिए आप इमिडाक्लोप्रिड नाम की दवाई का प्रयोग करें। एक मिलीलीटर इमिडाक्लोप्रिड प्रति तीन लीटर पानी। ध्यान रखें, एक मिलीलीटर इमिडाक्लोप्रिड प्रति तीन लीटर पानी और ऐसा आप 500 से 600 लीटर घोल बनाएं और प्रति हेक्टर के हिसाब से आप इसका छिड़काव कर दें तो चेपे का नियंत्रण हो जाएगा। अगर इसके बावजूद भी ये चेपा आपकी फसल में लगातार बना रहता है तो 10-12 दिन बाद इस छिड़काव को दोहराया भी जा सकता है। जो गेहूं की फसल में है दूसरी समस्या वो इस समय दीमक की आ सकती है। जैसा कि हम जानते हैं कि दीमक हमारे गेहूं की फसल को या अन्य फसल को उस दशा में ज़्यादा नुकसान करती है जब ज़मीन हमारी सूखी हो या अच्छी तरह से गली सड़ी खाद का प्रयोग ना किया गया हो, उस दशा में ये ज़्यादा आती है। ये करती क्या है कि हमारी फसल को जड़ों से या तने से, ज़मीन के जो नज़दीकी भाग होता है उससे ये गेहूं की फसल को काट देती है और ये किसी भी अवस्था पर आ सकती है। आपके जो सीडलिंग अवस्था है वहाँ से लेके और पकने की अवस्था के बीच कभी भी आ जाती है और इससे जो प्रभावित पौधे हैं वो बड़ी आसानी से उखड़ जाते हैं। साथ ही किसान भाई खुद भी पहचानते हैं, जो दीमक है उसको पहचान कर सकते हैं अपने खेत में या अपने घर बनाती है। तो इसका नियंत्रण करना बहुत ज़रूरी है। इसके नियंत्रण के लिए आप क्लोरपायरीफास नाम की दवाई आती है, उसकी पाँच लीटर मात्रा लें और लगभग 50 किलोग्राम रेत में इस मात्रा को मिलाकर प्रति हेक्टर के हिसाब से आप इसका बुरकाव कर दें, फैला दें। और उस समय आपको ख़ास ध्यान ये रखना है कि आपके खेत में पर्याप्त नमी होनी चाहिए। अगर पर्याप्त नमी नहीं होगी तो ये दवाई असर नहीं करेगी। फिर अगर नमी नहीं है तो ये पानी लगाने के बाद आप इस दवाई का प्रयोग कर सकते हैं। चूहों द्वारा भी गेहूं की फसल को नुकसान होता है। यूँ तो ये कई अवस्थाओं पर गेहूं की फसल में नुकसान करते हैं, लेकिन जब बालियां बननी शुरू हो जाती हैं, बूट लीफ अवस्था शुरू हो जाती है और फिर बालियां बनती हैं, उस अवस्था पर इनका प्रकोप कुछ अधिक होता है। किसान भाइयों को हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि गेहूं की फसल में कहीं आपके चूहों ने बिल तो नहीं बना लिए हैं। और ये करते क्या है कि गेहूं के पौधों को काट देते हैं, बालियों को काट देते हैं और फिर इन बालियों को काट कर ये अपने बिलों के अंदर ले जाते हैं और फिर उनको खाते रहते हैं। कई बार ये भयंकर रूप ले लेते हैं, तो इनका आपको ध्यान रखना है और इनके नियंत्रण के लिए आपको एक जहरीला विषयुक्त पदार्थ आता है जिसको जिंक फास्फाइड कहते हैं, उसका प्रयोग करना है। पहले आपको करना क्या है कि लगभग 980 किलोग्राम आपको गेहूं या मक्का का आटा लेना है और 20 ग्राम तेल लेना है। यानी शुरू में आपको ऐसी गोलियां बनानी है जिनमें जहर ना हो, जिनमें विष ना हो। पहले करना क्या होता है कि हमको चूहों को इन गोलियों का आदी कराना पड़ता है, उनको अभ्यास कराना पड़ता है, जिससे कि वो गोलियां खानी शुरू कर देते हैं और छोटी-छोटी गोलियां बना लेते हैं। और 8-10 ग्राम गोलियां जो है वो प्रति बिल, जो चूहे अपना घर बनाते हैं उसको बिल कहते हैं, और प्रति बिल इन विष रहित गोलियों को आप 2-3 दिन चूहों को खिलाएं। इसके बाद आपको जो विषयुक्त गोलियां हैं जिसमें जहर मिला हुआ है उन गोलियों को खिलाना है। विषयुक्त जो गोलियां हैं उनको बनाने के लिए आपको 960 ग्राम, आ, मक्का का या गेहूं का आटा लेना है। ध्यान रखें 960 ग्राम, 20 ग्राम आपको वनस्पति तेल लेना है जिसमें सरसों का तेल हो सकता है या और कोई तेल हो सकता है। साथ ही साथ 20 ग्राम आपको जिंक फास्फाइड लेना है। तो ये मिश्रण आपका 1 किलोग्राम के आसपास हो जाएगा। इसमें 2% ये विष हो जाता है। तो इसकी भी आप गोलियां बना लें। और जब जो ब-, बिना जहर वाली गोलियां उनके आदी हो चुके हैं 2-3 दिन में चूहे, उसके बाद ये जो विषयुक्त गोलियां हैं इनको चूहों के बिलों पे लगभग 6 से 8 ग्राम गोलियां जो हैं वो प्रति बिल के हिसाब से आप बिल पे रख दें और एक ही बार ये गोलियां रखनी है। चूहे जब इन गोलियों को खाएंगे तो मर जाएंगे और साथ ही साथ आप ये चूहों के जो बिल हैं इनको बंद कर देंगे तो चूहों का नियंत्रण हो जाएगा। किसान भाइयों, आपने देखा कि जो गेहूं की बीज की फसल है उससे आपको जो दूसरी किस्मों के पौधे हैं वो निकालने हैं, खरपतवार निकालने हैं, सिंचाई की सही से व्यवस्था करनी है और बीमारी या रोग से प्रभावित जो पौधे हैं उनको भी निकालना है। और साथ ही साथ जो फसल आप दाने के लिए गेहूं की ले रहे हैं उसमें भी आपको सही से जल व्यवस्था, सिंचाई व्यवस्था करनी है और इसके अलावा जो कीड़े बीमारी उनका नियंत्रण करना है और ख़ास करके दीमक, चेपा और चूहा, ये जो 3 शत्रु हैं इनको भी अपनी गेहूं की फसल से बचाना है। अगर आप इन फस-, इन शत्रुओं से फसलों को बचाएंगे आप तो आपको गेहूं की फसल से अच्छी पैदावार प्राप्त होगी।